अब आपके पास जितना भी टाइम बचा हुआ है, इस टाइम में मैं आप लोग को वादा किया हूं कि अब यानी मैं 10 सेट लेकर आऊंगा सभी सब्जेक्ट का मॉडल पेपर, जो कि लगभग लगभग हम लोग 1000 क्वेश्चन को पढ़ने वाले हैं और ये एग्जाम से पहले पहले सारे को कवर कराऊंगा। तो आज जो है हम लोग का Political science का यानी सेट टू है। और देखिए पूरी तरीके से इस सीरीज में बने रहने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा तो हंड्रेड प्रतिशत जो है आप लोग की तैयारी जो है Political science या फिर किसी भी सब्जेक्ट की आप लोग की हो जाएगी, क्योंकि मैं एक सीरीज चला रहा हूँ और एग्जाम से पहले पहले यानी ऑब्जेक्टिव की पूरी तरीके से तैयारी हम लोग कंठस्थ तरीके से कर लेंगे। तो आप पूरी तरीके से बने रहिएगा हमारे साथ और आज के क्वेश्चन को देखिएगा और आप लोगों को पता चलेगा कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर कर रहे हैं और हम लोगों की तैयारी अब तक कहां तक पहुंची है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करते हुए आज के प्रश्न को, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। और ये देखिए, ये थोड़ा सा आप लोग को पूरी तरीके से देख लेना है। और ये देखिएगा आज के प्रश्न को, देखिए सबसे पहला प्रश्न हमारा क्या बोला करेगा कि प्राचीन युग में राज्य का क्या रूप था। तो प्राचीन युग में राज्य का रूप जो था ये क्या था, फटाफट से आप लोगों को जवाब देना है। तो इसका करेक्ट आंसर ए नंबर नहीं, नगर और राज्य, करेक्ट आंसर ए नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए और इसका पीडीएफ के बारे में भी बताने वाला हूं, पीडीएफ आप लोगों को कैसे मिलेगा वो भी चीज लास्ट में बताने वाला हूं। अगर आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा सारे सीरीज का, तो सारे सीरीज का मैं आप लोगों को पीडीएफ देने वाला हूं, प्रोवाइड करा देने वाला हूं। अब यहाँ देखिए क्वेश्चन क्या बोला करेगी, किसने कहा कि मनुष्य जन्म से स्वतंत्र है किंतु हर जगह बोड़ियों में जकड़ा हुआ है। तो यहां पर क्या हो जाएगा फटाफट से आप लोगों को बताने। तो इसका दूसरा नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा, तो सी नंबर यानी रूसो ने कहा। करेक्ट आंसर क्या होगा, सी नंबर हो जाएगा, ठीक है। सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न मैं लेकर आया हूं और सारे प्रश्न को मैं दस सेट लेकर आऊंगा, तो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपकी तैयारी जो बहुत अच्छी हो जाएगी। अब यहां देखिए क्वेश्चन नंबर तीन नंबर बोला रहा है, करेगी अधिकारों की सामाजिक उपयोगिता का सिद्धांत किसने दिया, यानी प्रतिपादन जो किसने किया था। तो यहाँ पर तीसरा का करेक्ट आंसर क्या होगा, तो तीसरा नंबर का डी नंबर नहीं क्या होगा, एच जे लॉस्की करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि किसने कहा कि धर्म लोगों के लिए अफीम है। तो धर्म लोगों के लिए किसने कहा कि अफीम है, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर चार नंबर का क्या होगा, सी नंबर यानी मार्क्स ने कहा, कार्ल मार्क्स ने, करेक्ट आंसर सी नंबर होगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सोवियत संघ के विघटन का परिणाम नहीं है। तो कौन जो है सोवियत संघ के विघटन का परिणाम नहीं है, तो पांच नंबर का करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा, डी नंबर, यानी क्या होगा मध्य पूर्व में संकट, करेक्ट आंसर डी नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए ये प्रश्न बार बार आप लोगों को पढ़ाया हूं, काफी इंपॉर्टेंट है इसलिए लेकर आ चुका हूं। अब यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर क्या बोला करेगी, परमाणु अप्रसार संधि पर किस राज्य ने हस्ताक्षर नहीं किए। तो यहाँ पर सिक्स नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से बोलेगा तो सी नंबर, सी नंबर में क्या है यानी भारत करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोलेगा कि यूरोपीय आर्थिक समुदाय की स्थापना कब हुई थी। तो यूरोपीय आर्थिक समुदाय की स्थापना कब हुई थी, तो सात नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा, ए नंबर, ए नंबर में क्या है यानी उन्नीस सौ सत्तावन करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि एमनेस्टी इंटरनेशनल किससे संबंधित है। तो यहाँ पर आठ का करेक्ट आंसर क्या होगा, तो आठ नंबर का right answer B number, B number में क्या होगा, यानी मानव अधिकार करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि किस देश के प्रभुत्व से एक ध्रुवीयता कायम हुई। तो यहाँ पर नाइन नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा, तो डी नंबर, डी नंबर में क्या है, अमेरिका के प्रभुत्व से यानी एक ध्रुवीयता कायम हुई थी, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, फटाफट से आप लोग को जवाब देना। कह रहा है कि स्वतंत्र राज्यों के राष्ट्रकुल की स्थापना किसने की। तो यहाँ पर दस नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा, तो सी नंबर यानी सी नंबर क्या है, यानी माओ त्से तुंग करेक्ट आंसर क्या होगा, यानी B sorry C number, sorry sorry C number होगा, सॉरी यानी सी नंबर। तो पंद्रह नंबर का सॉरी दस नंबर का सी नंबर होगा, यानी एल तेसिन होगा, ठीक है, Yeltsin correct answer C number होगा, ओके। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति कौन थे। तो सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति कौन थे, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ग्यारह नंबर का सी नंबर नहीं मिखाइल गोर्बाचेव करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि संयुक्त राष्ट्र अमेरिका का प्रथम राष्ट्रपति कौन था। तो यहाँ पर बारह का करेक्ट आंसर क्या होगा, तो बारह नंबर का राइट आंसर ए नंबर होगा, यानी जॉर्ज वाशिंगटन, क्या होगा, जॉर्ज वाशिंगटन करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है कि उन्नीस सौ छियानवे में तालिबान ने किस राज्य में अपना शासन स्थापित किया जिसे दो हज़ार एक में अमेरिका ने मिटा दिया था। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा तेरह नंबर का, तो तेरह का करेक्ट आंसर जल्दी से आप लोग को दिखा देना, तो डी नंबर यानी अफगानिस्तान करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट भी कर सकते हैं आप लोग, देख लीजिए क्वेश्चन को, ओके। चलिए अब यहाँ पर देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है कि द्वितीय विश्व युद्ध में अमेरिका ने जापान किस शहर पर परमाणु बम गिराया था। तो जापान में जो मैंने परमाणु बम गिराया था तो किस जगह में गिराया था, अमेरिका। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या चौदह नंबर का, तो चौदह का राइट आंसर यानी नागासाकी में गिराया था, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर चौदह का करेक्ट आंसर ए नंबर होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन देखेंगे क्या बोला रहा है, कह रहा है कि प्रत्यक्ष प्रजातंत्र किस देश में है। तो प्रत्यक्ष प्रजातंत्र जो है किस देश में है, तो यहाँ पर पंद्रह का करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से बोलना है आप लोगों को। तो यहाँ पर हमारा जल्दी से आप लोग फटाफट से बोलेगा। चलिए बहुत बढ़िया, एकदम आप सभी का जवाब आ रहा है, तो सी नंबर यानी स्विट्जरलैंड करेक्ट आंसर हो जाएगा, ओके। चलिए अब देखेंगे अगला क्वेश्चन क्या बोला जाएगा कि यूरोपीय संघ की स्थापना कब हुई थी। तो यूरोपीय संघ की स्थापना कब हुई थी, तो सोलह का करेक्ट आंसर ए नंबर होगा, यानी उन्नीस सौ सत्तावन को हुई थी, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि आसियान को मुक्त व्यापार क्षेत्र बनाने का निर्णय लिया गया, तो कब लिया गया था, तो यहाँ पर सत्रह का करेक्ट आंसर डी नंबर होगा, डी नंबर में क्या है दो हज़ार तीन में लिया गया था, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि जर्मनी का एकीकरण कब हुआ था, जर्मनी का एकीकरण कब हुआ था, तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर सी नंबर उन्नीस सौ नब्बे में हुआ था, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि दक्षिण एशिया में सबसे बड़ा देश कौन सा है, तो दक्षिण एशिया में सबसे बड़ा देश कौन सा है, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, तो उन्नीस नंबर का राइट आंसर जो होगा ए नंबर नहीं भारत सबसे बड़ा देश होगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अब यहाँ पर देखिए बीस नंबर क्वेश्चन क्या बोला गया है, दक्षिण एशिया का कौन सा राज्य नस्लीय उग्रवाद से पीड़ित है? तो यहाँ पर बीस नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से बोलेगा तो C number, C number Sri Lanka correct answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि किस दक्षिण एशियाई देश में संवैधानिक संकट है? तो किस एशियाई देश में संवैधानिक संकट है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, इक्कीस नंबर का यानी डी नंबर नेपाल में, करेक्ट आंसर डी नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव कौन थे? तो यहाँ पर यानी क्या होगा, बाईस का करेक्ट आंसर ए नंबर होगा, ए नंबर में क्या होगा यानी ट्रिग वैली, क्या होगा, ट्रिग वैली करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला गया कि सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों की संख्या कितनी है? तो यहाँ पर तेईस का करेक्ट आंसर क्या होगा, ए नंबर, ए नंबर में क्या होगा पांच, राइट आंसर क्या होगा पांच हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन बोला जा रहा है, कह रहा है कि दक्षेस का पहला सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो दक्षेस का पहला सम्मेलन जो हुआ था कहाँ पर हुआ था, इसका करेक्ट आंसर बी नंबर का यानी बांग्लादेश में हुआ था, ठीक है। चलिए अब देखिए पच्चीस नंबर क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि नीचे के देशों में आसियान का सदस्य कौन नहीं है? तो यहाँ पर देख लीजिए आसियान का सदस्य कौन नहीं है, तो यहाँ पर जो हमारा पच्चीस का करेक्ट आंसर होगा डी नंबर यानी श्रीलंका जो है आसियान का सदस्य नहीं है, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कि निम्नलिखित में से कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है? तो सार्क का सदस्य कौन नहीं है? तो यहाँ पर छब्बीस का करेक्ट आंसर क्या है डी नंबर नहीं जापान जो है सार्क का सदस्य नहीं है, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश नाटो का सदस्य है? तो नाटो का नाटो जो यानी स्थापना हुआ था तो कौन देश किया था? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या जल्दी से बोलेगा, तो यहाँ पर सत्ताईस का करेक्ट आंसर जो हो जाएगा यानी डी नंबर ब्रिटेन ने किया था, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि उन्नीस सौ पचास में संयुक्त राष्ट्र संघ की महासचिव में किस नई व्यवस्था को जन्म दिया था? तो अट्ठाईस का करेक्ट आंसर यहाँ पर सी नंबर होगा, सी नंबर में क्या है यानी शांति स्थापना, करेक्ट नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे अगला क्वेश्चन, ये सारे प्रश्न आप लोगों को जो है पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब देखिए उनतीस नंबर क्वेश्चन क्या बोला जाएगा कि विश्व के देशों के बीच व्यापार संगठनों के लिए कौन सा अंतर्राष्ट्रीय संगठन है? तो यहाँ पर उनतीस का करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी से बोलने हैं आप लोग को, उनतीस का ए नंबर, ए नंबर में क्या विश्व व्यापार संगठन, करेक्ट आंसर ए नंबर होगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि ग्यारह सितंबर दो हज़ार एक को निम्नलिखित में से कौन सी घटना घटी थी? तो तीस नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा सी नंबर, सी नंबर में क्या है विश्व व्यापार केंद्र पर आतंकवादी हमला, करेक्ट आंसर सी नंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि शांति स्थापना के कार्यों की देखरेख किस अधिकारी के अधीन हुआ था? तो यहाँ पर फटाफट से आप लोगों को जवाब देना है, तो इकतीस का करेक्ट आंसर डी नंबर, D number महासचिव के अधिकारी के अधीन हुआ था, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि विश्व में शांति बनाए रखने का दायित्व किस पर है? तो यहाँ पर बत्तीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, तो बी नंबर नहीं क्या सुरक्षा परिषद पर है, ठीक है, करेक्ट आंसर बी नंबर हो जाएगा। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है कि पर्यावरण वो विकास पर विश्व आयोग की रिपोर्ट की रिपोर्ट का क्या शीर्षक है? तो फटाफट से यानी शीर्षक क्या है फटाफट से बोलिएगा। तो इसका करेक्ट आंसर तैंतीस नंबर का होगा बी नंबर, यानी हमारा साझा भविष्य। करेक्ट आंसर क्या होगा? हमारा साझा भविष्य करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि 1955 ईस्वी में किस शहर में एफ्रो एशिया सम्मेलन हुआ था? तो पर चौंतीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो बी नंबर, यानी क्या होगा, यानी क्या होगा? बाइंग, क्या नाम था? बाइंग में, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, फटाफट से आप लोग को जवाब देना कह रहा है बिरानबे नंबर, सॉरी पैंतीस नंबर कह रहा है कि उन्नीस सौ बिरानबे में किस शहर में पृथ्वी सम्मेलन हुआ था? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? तो जल्दी से आप लोग जवाब दे सकते हैं, पैंतीस का बी नंबर होगा, यानी रियो डी जेनेरो में हुआ था, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि विश्व अहिंसा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो यहाँ पर छत्तीस का करेक्ट आंसर क्या, सॉरी हाँ छत्तीस का, तो यहाँ पर सी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी चौबीस अक्टूबर को, ठीक है। चौबीस अक्टूबर को क्या मनाया जाता है? विश्व अहिंसा दिवस मनाया जाता है, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, फटाफट से देखना है। तो सॉरी यहाँ पर सी नंबर करेक्ट यानी दो अक्टूबर को विश्व अहिंसा दिवस मनाया जाता है, ठीक है। सॉरी चलिए ये क्वेश्चन जो मैं सी पहले बोल करके मैं यहाँ पर मिस्टेक कर दिया था, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि कौन भूमंडलीकरण का आलोचक नहीं है? तो कौन जो है भूमंडलीकरण का आलोचक नहीं है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? डी नंबर, डी नंबर में क्या है? मनमोहन सिंह करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा कब की गई? तो पर अड़तीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? डी नंबर यानी 1948 को की गई थी, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि विश्व बाजार का विस्तार आधुनिक काल में किस समय से आरंभ हुआ? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? तो बी नंबर, बी नंबर में क्या होगा? अठारहवीं शताब्दी से, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि चीन की क्रांति कब हुई थी? तो चीन की क्रांति जो हुई थी कब हुई थी, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो ए नंबर, ए नंबर में क्या है, यानी उन्नीस सौ उनपचास को हुई थी, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन हमारा बोला जा रहा है, कह रहा है कि प्रकलन समिति के सदस्य कौन थे? तो प्रकलन के समिति के सदस्य कौन थे? यहाँ पर इकतालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो बी नंबर, बी नंबर में क्या है, लोकसभा के सदस्यों में से चुने जाते थे, ठीक है। ये कौन होते थे? तो लोकसभा सदस्यों में चुने जाते थे। Okay, correct answer B number हो जाता है, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन बयालीस नंबर देखिए क्या बोला जा रहा है कि न्याय व्यवस्था को सुरक्षित रखने में किस तत्व को की सर्वाधिक महत्वपूर्ण भूमिका है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइएगा। तो बयालीस नंबर का राइट आंसर क्या होगा? सी नंबर, यानी प्रभावी विधिक वो न्यायिक व्यवस्था, correct answer C number correct होगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, फटाफट से आप लोग को जवाब देने हैं। चलिए तेजी से बोलने आप लोग को। अब यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर तैंतालीस नंबर क्या बोला जा रहा है कि भारत में किस तरह की न्यायपालिका है, सॉरी कार्यपालिका है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? तैंतालीस नंबर का डी नंबर, यानी इनमें से सभी कार्यपालिका है, ठीक है। चलिए अब देखेंगे अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है कि राज्य विधान मंडल में विधान परिषद को जाना जाता है, तो कैसे जाना जाता है? तो यहाँ पर चौवालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो ए नंबर, ए नंबर में क्या है, उच्च सदन के यानी नाम से जाना जाता है, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, फटाफट से देखिएगा। कह रहा है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेना निवृत्ति की आयु क्या होती है? तो यहाँ पर देखिए फटाफट से बोलेगा तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, यानी पैंतालीस नंबर का सी नंबर यानी बासठ वर्ष होती है, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि केंद्र राज्य संबंधों में प्रमुख अड़चने क्या रही थी? तो इसका करेक्ट आंसर छियालीस नंबर का, तो छियालीस का राइट आंसर जो हमारा हो जाएगा, जल्दी से बोलने आप लोग को डी नंबर नहीं, इनमें से सभी करेक्ट आंसर क्या इनमें से सभी राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जाएगा कि संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो सैंतालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा, बी नंबर यानी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि राज्यों राज्यों के संवैधानिक प्रमुख कौन है? तो राज्यों के संवैधानिक प्रमुख जो कौन है, तो अड़तालीस का करेक्ट आंसर क्या ए नंबर राज्यपाल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि भारत ने लंबे संघर्ष के बाद स्वतंत्रता पाई, तो कब पाई थी? तो आप उनपचास का करेक्ट आंसर ए नंबर पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पाई थी, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट और इजी क्वेश्चन है। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि भारत में लौह पुरुष की संज्ञा किसे दी गई है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, पचास नंबर का सी नंबर वल्लभ भाई पटेल को दी गई है, ठीक है। चलिए अब देखिए अभी हम लोग आप लोग को बताने वाले हैं कि पीडीएफ कैसे लेने हैं, वो भी चीज़ बता दूंगा, ठीक है। लास्ट में आप लोग पूरी तरीके से देखिएगा, उसके बाद बता दूंगा। अब यहाँ देखिए क्वेश्चन क्या बोला गया, राज्य पुनर्गठन आयोग के विषय में कौन सा कथन असत्य है? तो यहाँ पर इक्यावन का करेक्ट आंसर क्या होगा, तो राइट आंसर बी नंबर, यानी बी नंबर में क्या है, इसके रिपोर्ट के आधार पर उन्नीस सौ छियासठ में राज्य पुनर्गठन अधिनियम पारित किया गया था, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर बी नंबर होगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जाएगा कि भारत में विविधता में एकता की विशेषता किसने बताई थी? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या बावन नंबर का डी नंबर यानी जवाहरलाल नेहरू ने बताई थी, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि भारत में संविधान के किस अनुच्छेद के अधीन भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है? तो यहाँ पर तिरपन का करेक्ट आंसर क्या होगा, डी नंबर। डी नंबर मैं एक मिनट में दिखा दे रहा हूं आप लोग को, अनुच्छेद क्या होगा, इकसठ करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि संविधान निर्मात्री सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन चुने गए? तो यहाँ पर चौवन का करेक्ट आंसर क्या होगा, D number. D number doctor Bhimrao Ambedkar correct answer D number हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है कि कानून का सामान, कानून का समान संरक्षण शब्दावली कहां से लिया गया? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, पचपन का ए नंबर, ए नंबर क्या अमेरिका से लिया गया था, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि मुख्य चुनाव आयुक्त तथा अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो अगर छप्पन का करेक्ट आंसर क्या होगा, तो ए नंबर यानी राष्ट्रपति के द्वारा ली जाती है, की जाती है, ठीक है। चलिए ये सारे इस, अगर आप लोगों को अगर दोबारा से पढ़ना है तो स्क्रीनशॉट करके रख लीजिएगा, ठीक है, और बाद में भी पढ़ सकते हैं। अब यहाँ देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि प्रतिनिधि लोकतंत्र का आधार है। तो प्रतिनिधि लोकतंत्र का क्या आधार होता है? तो संतावन का करेक्ट आंसर क्या होगा? C number, C number Lok Sabha correct हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, करें कि राज्यसभा की सदस्यों की न्यूनतम आयु क्या है? तो यहाँ पर अंठावन का करेक्ट आंसर क्या होगा? बी नंबर, बी नंबर में क्या होगा? तीस वर्ष करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है कि भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की प्रेरणा कहां से ली गई है? तो उनसाठ का करेक्ट आंसर क्या है? सी नंबर ऑस्ट्रेलिया से ली गई है, ठीक है। चलिए अब देखेंगे अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोल, फटाफट से आप लोग को जवाब देना है। एक उनसाठ का तो हम लोग जवाब देख चुके हैं, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहे कि विकेंद्रीकरण किस स्थान की विशेषता है? तो यहां पर करेक्ट आंसर साठ नंबर का क्या हो जाएगा? तो साठ नंबर का करेक्ट आंसर बी नंबर यानी क्या होगा? यानी संज्ञात्मक शासन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब यहां पर देखिए अगला प्रश्न हमारा क्या बोला जा रहा है, कि इकसठवें संविधान संशोधन द्वारा भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई? तो यहाँ पर इकसठ का करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी से आप लोग को बताने, तो इकसठ का राइट आंसर सी नंबर होगा, सी नंबर यानी ग्यारहवीं अनुसूची करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न हमारा क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि भारत में कम्युनिस्ट पार्टी को सत्ता में आने का सर्वप्रथम अवसर कब मिला? तो बासठ का करेक्ट आंसर बी नंबर होगा, बी नंबर में क्या है? उन्नीस सौ संतावन में दूसरे चुनाव के बाद करेक्ट आंसर बी नंबर होगा, ठीक है। चलिए अब अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि भारत की राष्ट्रपति प्रतिमा प्रतिभा देवी सिंह पाटिल का कर्म में कर्म के हिसाब से कौन सा स्थान है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? यानी यानी ए नंबर यानी बारहवां है, ठीक है, बारहवां करेक्ट आंसर ए नंबर हो जाएगा, ओके। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल, तो चौंसठ का जो राइट आंसर हो जाएगा, तो क्या होगा जल्दी से आप लोग भी बता सकते हैं, सी नंबर नहीं क्या होगा? लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पर देखिए अगर आप लोगों को पूछा जाएगा स्वतंत्र भारत के यानी अंतिम गवर्नर जनरल, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो यानी सी राजगोपालाचारी। और अगर पूछा जाएगा कि भारत के यानी प्रथम भारतीय, भारत के प्रथम भारतीय क्या पर, भारत के प्रथम भारतीय पूछा जाए तो सी राजगोपालाचारी होगा। और यहाँ पर क्या स्वतंत्र भारत के प्रथम, तो यहाँ पर क्या लॉर्ड माउंटबेटन, ठीक है। चलिए तो इसमें कंफ्यूजन बहुत सारे स्टूडेंट है, बट कंफ्यूजन नहीं होने अब आप लोगों को। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोलेगा, स्वतंत्र भारत में प्रथम आम चुनाव कब हुआ था? तो यहाँ पर पैंसठ का करेक्ट आंसर बी नंबर का, बी नंबर में क्या है उन्नीस सौ बावन में हुआ था, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन बोला जा रहा है, कह रहा है कि जनता पार्टी की स्थापना कब हुई थी? तो यहाँ पर छियासठ का करेक्ट आंसर क्या होगा? ए नंबर नहीं उन्नीस सौ सतहत्तर में हुई थी, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? डी नंबर यानी लाल बहादुर शास्त्री ने दिया था, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान संघीय व्यवस्था की विशेषता नहीं है? तो अड़सठ का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो ए नंबर यानी क्या होगा? दोहरी नागरिकता, ठीक है। ये सारे प्रश्न जो भी पढ़ लेते हैं तो आप लोगों की तैयारी में बहुत इंप्रूवमेंट आएगी, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला करेगी, द्वितीय पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था? तो यहाँ पर उनहत्तर का करेक्ट आंसर क्या होगा? बी नंबर यानी उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन बोला जा रहा है, कह रहा है कि भारत में नई आर्थिक नीति की शुरुआत कब हुई? तो सत्तर का करेक्ट आंसर बी नंबर का, बी नंबर नहीं उन्नीस सौ इक्यानबे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला प्रश्न देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि उन्नीस सौ बावन ईस्वी में किस संगठन की स्थापना की गई थी? तो यहाँ पर क्या होगा, इकहत्तर का करेक्ट आंसर सी नंबर यानी वित्त आयोग की गठन यानी स्थापना हुई थी, गठन की गई थी, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जाएगा कि बजट का संबंध किस पक्ष के साथ है? तो यहाँ पर बहत्तर का करेक्ट आंसर क्या होगा, तो सी नंबर है वह, वह क्या होगा, बी सॉरी नहीं आई और वह दोनों करेक्ट आंसर होगा सी नंबर, ठीक है। चलिए अब देखेंगे अगला क्वेश्चन क्या बोला कह रहा है कि किस पंचवर्षीय योजना को योजनाएं कहा गया? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, तिहत्तर नंबर का डी नंबर यानी छठी योजना को क्या कहा गया था, योजनाएं कहा गया था, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जाएगा कि भारतीय सेना सॉरी सेना नहीं है, भारतीय योजना आयोग कब समाप्त कर दिया था? देखिए आप लोग को पूरी तरीके से देखना है, ठीक है। मैं यहाँ पर आप लोगों को क्वेश्चन फटाफट से कर रहा हूँ, जिसकी वजह से थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाता है, बट कोई बात नहीं, आप लोगों का टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता हूँ, जिसकी वजह से मैं फटाफट कर रहा हूँ। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो डी नंबर, डी नंबर में क्या होगा, नहीं 2014 करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की नियोजन समिति का गठन किसने किया था? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, पचहत्तर का, तो सी नंबर यानी क्या होगा, सुभाष चंद्र बोस ने किया था, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला गया कि दस सूत्री कार्यक्रम किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो छिहत्तर का करेक्ट आंसर क्या होगा, सी नंबर है, सी नंबर इंदिरा गांधी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या बोला गया कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन गुट निरपेक्ष आंदोलन के उद्देश्यों पर प्रकाश नहीं डालता है? तो यहाँ पर ऑप्शन देख लीजिए, इसका छोटा सा कर लेता हूं। तो यहाँ पर सतहत्तर का करेक्ट आंसर क्या होगा, डी नंबर। डी नंबर में क्या होगा, यानी वैश्विक आर्थिक समानता की संपत्ति सॉरी समाप्ति पर ध्यान केंद्रित करना करेक्ट आंसर क्या होगा, डी नंबर होगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि भारत एवं बांग्लादेश के बीच फरक्का समझौता पर हस्ताक्षर कब हुआ था? तो अठहत्तर का करेक्ट आंसर क्या होगा, सी नंबर है। सी नंबर में क्या है, उन्नीस सौ छियानबे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखेंगे अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है कि मेक मोहन रेखा क्या है? तो मेक मोहन रेखा क्या है, तो यहाँ पर नवासी का करेक्ट आंसर सी नंबर होगा। सी नंबर में क्या है, नहीं भारत एवं चीन के बीच सीमा है, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है कि गुट निरपेक्ष की नींव रखने में किस भारतीय नेता का प्रमुख योगदान था? तो 80 का करेक्ट आंसर क्या सी नंबर। सी नंबर में क्या नहीं, जवाहरलाल नेहरू करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है कि उन्नीस सौ पैंसठ और उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत का किस देश के साथ युद्ध हुआ था, यानी किसके साथ युद्ध हुआ था? तो इक्यासी का करेक्ट आंसर क्या सी नंबर। सी नंबर पाकिस्तान के साथ युद्ध हुआ था, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया कि गुट निरपेक्ष का अर्थ है, तो गुट निरपेक्ष का अर्थ क्या होता है? तो बासठ का सॉरी बिरासी का करेक्ट आंसर क्या होगा, बी नंबर नहीं विश्व के किसी भी गुट में शामिल नहीं होना, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जाए, करेगी ताशकंद समझौते के समय सोवियत संघ का प्रतिनिधित्व नेता कर रहा था, तो कौन कर रहा था? तो यहाँ पर फटाफट से आप लोग को जवाब दे रहे हैं। तो तिरासी का करेक्ट आंसर बी नंबर का, बी नंबर यानी क्या होगा, कोसिजन राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन बोला जा रहा है, कह रहा है कि इंदिरा गांधी ने भारत में आपातकाल किस वर्ष लगाया था? तो यहाँ पर हमारा चौरासी का करेक्ट आंसर का ए नंबर, ए नंबर में क्या है, यानी उन्नीस सौ पचहत्तर में लगाया था। अब देखिए अगला प्रश्न देखिए क्या बोला जा रहा है कि निम्न में से किस राज्य में सबसे पहले गैर कांग्रेसी सरकार बनी? तो यहाँ पर हमारा पचासी का करेक्ट आंसर क्या होगा, तो बी नंबर यानी केरल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन बोला जा रहा है कि छियासी नंबर कह रहा है कि नेहरू के निधन के बाद उनका राजनीतिक उत्तराधिकारी कौन बना? तो छियासी का करेक्ट आंसर डी नंबर यानी लाल बहादुर शास्त्री करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न देखिए क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि उन्नीस सौ उनहत्तर में न्यायी सॉरी नई कांग्रेस के मुंबई अधिवेशन किसने अधिवेशन में किसने अध्यक्षता की थी? तो आप लोग को देखिए आप लोग सोच रहे होंगे सर क्या कर रहे हैं, जो है आप मतलब नाई को नाई पढ़े। तो देखिए फटाफट करने के लिए देखिए आप लोगों का टाइम बहुत कम है और ये इस वजह से मैं फटाफट कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए तो सतासी का करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा, डी नंबर नहीं जीवन जगजीवन राम करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। वैसे आप लोग को मैं स्क्रीन में पूरी तरीके से देख रहा हूं, आप लोग भी पढ़ते जाइएगा ध्यान से। अब देखिए भारत में गैर कांग्रेस के पहले प्रधानमंत्री कौन थे? तो अठासी का करेक्ट आंसर क्या होगा, बी नंबर, बी नंबर में क्या होगा, मोरारजी देसाई करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोलेगा कि लिट्टे एक आतंकवादी संगठन है, तो किसका? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या, A number, A number Sri Lanka का करेक्ट आंसर का ए नंबर होगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, थोड़ा सा ये बड़ा क्वेश्चन है बट आप लोग को देखना बहुत जरूरी है। देखिए किस प्रधानमंत्री के समय यह बात उठी थी कि जज के पद पर नियुक्ति से पूर्व उस व्यक्ति के सामाजिक दर्शन को देखा जाना चाहिए? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर यानी किस, यानी किसने कहा था, कब, यानी किस प्रधानमंत्री की यह बात थी? तो नब्बे नंबर का सी नंबर यानी इंदिरा गांधी की बात थी, क्योंकि अगर जो जज होता है, जज बनता है ना, तो उसके जो यानी पिछले सामाजिक जो कार्य होता है क्या है, वो लोग किस तरीके से है, किस खानदान से, वो पूरी तरीके से देखता है, तब जाकर के जज बनता है, ठीक है। जज का किसी भी तरह का जो है उसका कोई भी जो है गलत काम या फिर कोई भी चीज़ नहीं होना चाहिए, तब जाके जज बनता है। अब यहाँ देखिए क्या बोला जाए कि नागरिक स्वतंत्रता संघ से किसका नाम जुड़ा है? तो यहाँ पर इक्यानबे का करेक्ट आंसर क्या ए नंबर नहीं, क्या होगा, V M Turkande correct answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है कि उन्नीस सौ पचहत्तर में राष्ट्रव्यापी व्यापी सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो बिरानबे का करेक्ट आंसर क्या ए नंबर यानी जयप्रकाश नारायण ने किया था, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है कि भारत में तीसरी बार राष्ट्रीय आपातकाल कब लगाया था? तो तिरानबे का करेक्ट आंसर ए नंबर उन्नीस सौ पचहत्तर में लगाया था, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोला रहा है, कह रहा है कि बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, तो राइट आंसर यानी जल्दी से आप लोगों को बोलने हैं, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी बोलिएगा। करेक्ट आंसर सी नंबर यानी काशीराम करेक्ट हो जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट मायावती रट के रखे हैं तो मायावती गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जाएगा कि किस प्रधानमंत्री ने मंडल आयोग की सिफारिशों को लागू किया? तो यहाँ पर पंचानवे का करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से बोलिएगा। तो इसका राइट आंसर ए नंबर यानी वीपी सिंह करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, कह रहा है कि भारतीय संविधान में कितने भाषाओं का उल्लेख किया गया है? तो यहाँ पर छियानवे का करेक्ट आंसर क्या होगा, तो ए नंबर, ए नंबर में क्या होगा, बाईस, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, फटाफट से देखिए, कह रहे हैं कि चिपको आंदोलन के संस्थापक कौन थे? तो संतानवे का correct answer B number Sundarlal Bahuguna correct हो जाएगा। अब देखिए अगला क्वेश्चन अंठानवे नंबर क्या बोला करेगी, अनुसूचित जाति संघ की संस्था स्थापना किसने की थी? तो अंठानवे का करेक्ट आंसर ए नंबर का क्या होगा, भीमराव अंबेडकर ने की थी, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन बोला जा रहा है, करें कि सौराष्ट्र किस राज्य का अंग है? तो यहाँ पर निन्यानवे का करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से बोलेगा, तो डी नंबर यानी क्या होगा, गुजरात करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या बोला, एक सौ नंबर करेगी छात्र आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, यानी एक सौ का ए नंबर, ए नंबर में क्या है, यानी बिहार में, बिहार से हुई थी। देखिए अब आप लोगों को मैं बताने के लिए जा रहा हूं कि पीडीएफ, उसके बाद ऑनलाइन टेस्ट और पीडीएफ डाउनलोड कैसे करेंगे और मॉडल पेपर यानी पांच पांच मॉडल पेपर कैसे पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए सबसे पहले आप लोग भी चलिए गूगल में, तो गूगल में यहाँ आकर के टाइप करना है B B P help dot com, ठीक है, B B P help dot com. मैं आप लोग को बहुत बार बता चुका हूं, बट ये आप लोग करिए, देखिए फायदा के लिए मैं बता रहा हूं आप लोगों को, इसीलिए यहां पर आप लोग को आना है। तो B B P help dot com जब आप लिख देंगे तो यहां पर देखिए आप लोग को कंटेंट मिल जाएगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, सब्जेक्टिव क्वेश्चन, उसके बाद देखिए हिस्ट्री का मिल जाएगा, उसके बाद हिंदी का मिल जाएगा। जहां पर आप क्लिक करेंगे, जैसे यहां पर अगर आप क्लिक करेंगे ना तो यहां से आप लोग को कंटेंट देखने को मिलेगा। जैसे मैं आप लोग को दिखा रहा हूं कंटेंट को क्लिक करके, देखिए अब यहां पर तो ये मिलेगा ही, अभी मैं दिखाऊंगा कंटेंट को क्लिक करके, यानी कंटेंट कहां पर मिलेगा। अब देखिए नीचे आइएगा तो यहां पर चैप्टर वाइज मिल जाएगा। उसके बाद देखिए ऑनलाइन टेस्ट देना बहुत जरूरी है, तो ऑनलाइन टेस्ट जरूर दीजिएगा। यहां पर देखिए आप लोग को आना ऑनलाइन टेस्ट के लिए क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करके यहां पर अपना सब्जेक्ट चूज करके दे सकते हैं। बाकी अब देखिए मैं दिखा रहा हूं कि यहां पर से आप लोग कंटेंट कैसे मिलेगा, कैसे यहां से कंटेंट आप लोग को लेना है। जैसे कि अब आप लोगों को यहां पर क्या करना है कि ऑब्जेक्टिव, यानी क्या करना है, ऑब्जेक्टिव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करके यहाँ पर खोल लेना है। खोलने के बाद अब यहाँ पर देखिए, देखिए यहां से सारा कंटेंट आ चुका होगा। जहां पर डाउनलोड का बटन है ना, जहां पर डाउनलोड का बटन है क्लिक करेगा, वहां से आप लोग को मिल जाएगा सारा सब्जेक्ट का कंटेंट, ठीक है। तो चलिए आज का लाइव वीडियो इतना तक, तब तक के लिए जय हिंद, मिलते हैं अगले वीडियो में।